पर्तमान की अशोग गलोट सरकार निब रश्टाचार के सभी मानविंदूओं को पार करके नए बेंचमार्क्स ऐसे बना दिये हैं राजस्तान में जिस तरह से राजस्तान के लाखों युवाओं के भविश्य को अंदकार में बना दिये हुए एक से लेकर के उननीस बार तक लगातार राजस्तान में जिस तरह से पेपर लीक हुए उसके कारण से राजस्तान के सत्तर लाख युवाओं जो विभिन्न प्रतियोगी परिक्षाओं में सम्मिलित हुए थे उनका भविश्य नकेवल अंदकार में हुआ अब ही तो सरकार द्वारा प्रतियोगी परिक्षाओं के माध्यम से भरती की व्यवस्था पर से भी प्रदेश के लोगों का प्रदेश के युवाओं का और प्रदेश के ऐसे एस्पिरेंट युवाओं के परिवार जनों का विश्वास समाप्त हो गया 79 राख युवाओं में से निश्चिती अधिकान शीवा किसी गरीब के बेटे थे किसी साधर्ण परिवार के बेटे थे किसी किसान के बेटे थे किसी आदिवासी परिवार के बेटे या बेटी थे या किसी दलित परिवार के बेटे या बेटी थे जिन्होंने पेट काट करके इस आशा के साथ में कि बेटे के द्वारा किये गए परिश्रम के चलते वे जब उसे सरकारी नौकरी प्राप्त होगी उसके जीवन में एक स्थाई त्वायेगा और साथ ही साथ परिवार का सम्मान भी एक बार फिर पुनह स्थापित होगा इस आशा के साथ में उन्होंने कठोर परिश्रम करके अपने बच्चों को जिस तरह से पढ़ाया युवाओं ने भी एक बहतर भविश्य की अपेक्षा में जिस तरह से रात रात बर जाग करके परिश्रम किया लेकिन अन्तत है उसका परिणाम पेपर लीक के माध्यम से उजागर हुआ